ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। अगर आपके शरीर में ना कैसा भी दर्द है, कैसा भी कष्ट है, मात्र 15 मिनट उस उपाय को करिएगा, दूर हो जाएगा। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के आपको समझाने की मैं पूरी कोशिश करूंगा। बहुत ही आसान सा उपाय है और बहुत ही छोटी वीडियो है, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। लेकिन हमेशा की तरह कहूँगा, सबसे पहला काम आपको वीडियो लाइक करना है। आवाज़ आप पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। देखो क्या करना है, आपको लेना है पीपल का पत्ता। क्या लेना है? पीपल का पत्ता। नया पीपल का पत्ता लीजिएगा, पेड़ से तोड़ करके। ऐसा नहीं कि ज़मीन पे पड़ा हुआ हो, पट, पेड़ से गिरा हो आप ले लें, नहीं। पीपल का पत्ता लीजिए। कितना कितना पत्ता लेना है? 5 पीपल के पत्ते लीजिएगा, 5, ठीक है। अब देखो क्या करना है। उसके बाद एक थाली लीजिएगा, जिस थाली में आप खाना वगैरह खाते हैं ना, वही थाली, नई वही थाली लेने की ज़रूरत नहीं है, वही थाली लीजिएगा साफ़ सुथरी, और जिसमें आप खाना खाते हैं, ठीक। फिर क्या करिएगा, उस थाली में 5 पीपल को पत्तों को रखिएगा, जिस भी तरीके से आप रख सकते हैं। मैंने इस तरीके से रखा है ताकि आपको अच्छे तरीके से 5 पीपल के पत्ते दिख जाएं। आपकी इच्छा हो तो एक के ऊपर एक रख लें, आपकी इच्छा हो तो इस तरीके से जैसे मैंने रखा है वैसे भी रख सकते हैं। इस तरीके से थाली में रखिएगा 5 पीपल के पत्तों को, ठीक है। उसके बाद क्या करिएगा, जब आपको लगे कि हाँ मुझे दर्द बहुत ज़्यादा हो रहा है, मेरा सर बहुत दर्द कर रहा है, मेरा पैर दर्द हो रहा है, मेरा पेट दर्द हो रहा है, मेरे घुटनों में दर्द है, मुझे लीवर की प्रॉब्लम है, जब भी आपको ऐसा फील हो, जैस जब भी आपको ऐसा महसूस हो, तो आप उस पीपल के पत्तों पर खाने को रखिएगा। जो भी आप खाना खाना चाहते हैं, जो भी आपके घर में खाना बना हुआ है, उस खाने को रखिएगा और कुंदकेश्वर महादेव का स्मरण करके उस भोजन को कर लीजिएगा। फिर से बोल रहा हूँ, जो भी पीपल का पत्ता पांचों आपने थाली में रखा है, उसके ऊपर आप खाने को रखिएगा, जो भी आपको खाना हो आपके घर में बना हो, और उसको खाइएगा कुंदकेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए, ठीक है। अब आपके दिमाग में यही क्वेश्चन होगा कि ये बताइए कि हमने खाना तो खा लिया, लेकिन अब ये जो पत्ते हैं, हाँ क्या हम इसको भी खाएं? तो मैं आपको बता दूं कि इन पत्तों को आपको नहीं खाना है। इन पत्तों को छोड़ करके जो भी आपके खाने भोजन में है, जो भी आपके थाली में है, उसको खा लीजिए। अब आप ये भी पूछेंगे कि फिर इन पत्तों का हम करें क्या खाना खाने के बाद। देखो, आपके घर में कहीं फूल पौधे कुछ भी लगे होंगे, कोई क्यारी वगैरह होगी, आप चाहें तो उसमें ये पत्तों को डाल सकते हैं, या फिर आपके घर के आसपास कहीं कुआं तालाब सरोवर हो, उसमें आप इन पत्तों को डाल सकते हैं, या फिर अगर आपके घर के आसपास कहीं पे भी नहीं है तो आप कहीं ऐसी जगह पे रख दें, या फिर मान लीजिए अपने छत पे रख दें, या फिर ऐसी जगह रख दें जहां किसी का पैर वगैरह ना पड़े। बस इतना ही ध्यान रखना है। अब आप ये पूछेंगे कि कौन से टाइम करना है। मैंने अभी आपको बताया, जब भी आपको लगे कि मुझे दर्द हो रहा है, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, अब ये कष्ट बर्दाश्त नहीं हो रहा है, तब आप इस उपाय को कर लीजिएगा। कितने दिन करना है ये आपकी इच्छा है, गुरुजी ने भी इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया तो मैं भी नहीं बता रहा हूँ। बस इतना ही कहूँगा कि जब भी आपको दर्द हो इस उपाय को करिएगा। कुछ भी तो नहीं करना है, बस एक 5 पीपल का पत्ता लेके आना है, उस पर खाना रखना है, खा लेना है, कुंदकेश्वर महादेव का स्मरण करके। सिंपल सा उपाय है।
करके देखिएगा, आपके शरीर के जो भी दर्द होंगे, जो भी कष्ट होंगे, वो हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे। एक बात और आप लोग पूछना चाहेंगे, मुझे उम्मीद है कि क्या हम दोनों टाइम खाएं? दोनों टाइम खाने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी एक टाइम एक दिन में आप खा सकते हैं जब भी आपको दर्द हो। ऐसा नहीं कि रोज़ ही खाना स्टार्ट कर दें, जब आपको दर्द हो, जब आपको पेन हो आपकी बॉडी में, तब आप इस उपाय को कर लीजिएगा। मात्र 15 मिनट के अंदर आपको जो दर्द है वो गायब हो जाएगा। तो एक बार प्रैक्टिकल करके ज़रूर देखिएगा, आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं चैनल सब्सक्राइब करिएगा। कुछ भी पूछना हो नीचे comment में पूछा करिए, या फिर आप मुझसे इंस्टाग्राम पे भी बात कर सकते हैं, the natural planet 108 search करिएगा, वहाँ पर मैं आपको मिलूंगा। आप मुझसे कॉल पे भी बातें कर सकते हैं। अगर इस वीडियो की ज़रूरत आपको नहीं है तो आप किसी को भी इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।